Welcome to my channel. देखिए ये आज मैं आपको बहुत प्यारा सा rubber band पे क्रोशिया से वर्क करना बताऊंगी कि आप कैसे सुंदर सुंदर क्रोशिया से डिज़ाइन बना सकते हो, अपने rubber band को और भी खूबसूरत बना सकते हो। तो ये बनाने के लिए मैंने ऊन ले रखी है, ये multi colour में, और एक हमें सिंपल सा rubber band चाहिए। आपको इससे बारीक वाले rubber band मिल जाए तो आप वो ले सकते हो। और क्रोशिया चाहिए तो देखिए क्रोशिया हमने जो लेना है वो अपने हिसाब से ले लीजिए। मैंने ये 10 नंबर का ले रखा है, आप ऊन के हिसाब से देख लेना। तो ये हम इसके ऊपर वर्क करेंगे। सबसे पहले क्या करना है, हमने नोट लगा लेनी है क्रोशिया पे, और बस फिर हमने सिंगल क्रोशिया करते हुए पूरे rubber band को कवर कर देना है, कुछ इस तरीके से। बस हमने सिंगल क्रोशिया ही करना है। सिंगल क्रोशिया क्या होता है, इसमें हमने क्रोशिया धागा पे नहीं, क्रोशिया पे धागा नहीं लपेटना होता है, खाली ऐसे ही धागा खींच के दो का एक करना होता है। क्रोशिया हमने ऐसे नीचे से लेना है, ऐसे ऊपर ले आएंगे और दो का एक कर देंगे। क्रोशिया ऐसे हम नीचे से ले जाएंगे, जो उंगली पे धागा लपेटा होता है उसे ही हमने ये देखिए ऐसे लेके जाएंगे नीचे से। क्रोशिया धागा जो उंगली पे लपेटा होता है उसको हमने खींच के लेके आना है और ये दो फंदों का हमने एक कर देना है। तो इनको हमने क्या करना है, थोड़ा पास पास को करते जाना है ताकि हमारी रबड़ अंदर से नज़र ना आए, कुछ इस तरीके से। तो ये मैंने पास पास कर लिए हैं। फिर से देखिए धागा ऐसे ले आएंगे, ऐसे ऐसे बुनेंगे, क्रोशिया नीचे से लेके जाएंगे, धागा खींचेंगे और दो का एक बना देंगे। फिर से देखिए धागा ऐसे लेके आएंगे। थोड़ा और पास से बता देती हूँ आपको। नीचे से लेके जाना हमने क्रोशिया, ऐसे हमने धागा खींच के लेके आना, जो उंगली पे लपेटा होता है वहाँ से हमने धागा लेते जाना है ऐसे। बस ऐसे ही करते हुए हमने पूरे rubber band को कवर कर देना है। तो मैं सिंगल क्रोशिया करते हुए ये पूरा rubber band कवर कर लेती हूँ, फिर दिखाती हूँ आपको आगे क्या करना है। देखिए ये हमने हमारा फर्स्ट राउंड कंप्लीट हो गया है। हमने सिंगल क्रोशिया करते हुए इसमें हमने सारे उसको rubber band को कवर कर दिया है। अब हमने स्लिप नोट से लास्ट में जो फर्स्ट वाली चेन में डाल के स्लिप नोट से ज्वाइन किया है। अब हमने क्या करना है, यहाँ पे 1 2 12 चेन लेनी है, 3 4 5 7 8 9 10 11 12। 12 चेन लेने के बाद अब हमने ये जो तीसरी चेन है, धागा हम ऐसे लपेटेंगे क्रोशिया पे, ये जो तीसरी चेन है इसमें हमने क्रोशिया डाल के इस तरीके से डबल क्रोशिया करना है ऐसे। ये देखिए, इसी में हमने 5 बार डबल क्रोशिया करना है। 2 3 4, ये हमारा 5 फर्स्ट में हमने कर लिया है। और फिर से हमने जो नेक्स्ट है उस होल में जाके, इस चेन में जाके क्रोशिया डाल के डबल क्रोशिया करना है। इसमें भी हमने 5 बार डबल क्रोशिया करना है। 2 3 4 5, ये हमने 2 बार कर लिया है एंड 5 5 बना लिया है डबल क्रोशिया। अब हमने नेक्स्ट जो चेन है इससे आगे वाली, इसमें हमने क्रोशिया डाल के इसमें भी हमने 5 बार डबल क्रोशिया करना है। 2 3 4, ये 5। अब हमने क्या करना है, ये हमारा इस तरीके से बना हुआ, एक हमने और बनाना है, यानी कि हमने 4 बना लेने हैं। नेक्स्ट उसमें जाके फिर से हम बनाएंगे 5 बार डबल क्रोशिया। तो अब हमने ये 4 चेन में 5 5 हमारे डबल क्रोशिया हो जाएंगे। 2 2 हो गए, ये 3 4 5। अब हमने 2 चेन लेनी है, 1 2 चेन लेके इसी में जाके स्लिप नोट से ज्वाइन कर लेना है कुछ इस तरीके से। ये देखिए, तो हमारा ये इस तरीके से बनेगा। अब हमने क्या करना है, इस चेन में जाके जैसे स्लिप स्टिच करते हैं वो करते हुए हम किनारे पे आ जाएंगे। क्रोशिया जो हमारा rubber band है वहाँ तक हमने ऐसे ही करते हुए जाना है। नेक्स्ट फिर से तो ये हमारा कुछ इस तरीके से बनेगा। ये देखिए, वैसे तो मैंने ये डिज़ाइन पहले भी सिखाया हुआ है, अब मैं rubber band पे सिखा रही हूँ। अब हमने क्या करना है, यहीं से 15 चेन लेनी है। पहले हमने 12 लिए, 16 चेन ले लेंगे। 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16। 16 चेन लेके, पहले मैंने 12 चेन लेके ये बनाया था डिज़ाइन, अब हमने 16 चेन लेके ये डिज़ाइन बनाना है। उसके बाद फिर हमने ऐसे ही बुनते हुए स्लिप नोट से यहाँ तक बना के ये गोल गोल बना के जो बचेंगे फंदे उनके ऊपर हमने 4 ही बनाने हैं ये, मतलब एक एक चेन में हमने 5 5 डबल क्रोशिया करने हैं, मतलब 4 बार। तो ये भी हमने ये थोड़ा बड़ा बना लेंगे, ये हम इसमें हम 5 बार बना लेंगे, थोड़ा सा बड़ा बनेगा ये। फिर हम स्लिप नोट से जैसे यहाँ तक आई थी मैं ये बनाया था, यहाँ तक आना है। उसके बाद फिर इसी साइज़ का 12 चेन लेके और हर एक चेन में हमने 4-4 बार, तो ये मैं बना लेती हूँ, फिर दिखाती हूँ आपको। कि ये मैंने 5 बना लिए हैं। अब हमने क्या करना है, ये इससे थोड़ा सा बड़ा बनाया है, ये देखिए ये थोड़ा छोटा बनाया है मैंने, और इसकी लंबाई भी कम रखी है, ये थोड़ा उससे लंबा भी है और बड़ा भी है। तो अब हमने क्या करना है, 1 2 चेन लेके इसमें फर्स्ट वाले में जाके सिंगल क्रोशिया से ज्वाइन करना है से। अब हमने जैसे पहले हमने वहाँ किनारे तक गए थे, फर्स्ट वाले उसमें जाके इस तरीके से हमने चेन को सीधा कर लेना है पहले, फिर हमने इसमें क्रोशिया डाल के ऐसे अगली वाली चेन में फिर से जैसे स्लिप स्टिच करते हैं, धागा नहीं लेना, इसे हमने किनारे तक आना है।
अब हमने इसमें आके फिर से इस वाले चेन में जो हमारे क्रोशिया पे चेन है इसके ऊपर आके हमने ज्वाइन कर लेना है। अब हमने फिर से 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, 12 चेन लेके इस साइज़ का हमने बनाना है। अब इससे थोड़ा सा छोटा, हम जैसा सेम ये बनाया है ऐसे ही बनाना है। ऐसे ही बना के हमने गोल गोल बना के फिर हमने सिंगल स्लिप स्टिच से किनारे तक आ जाना है और यहाँ पे ज्वाइन कर लेना है। तो ये फिर हमारा बन के बता देती हूँ, ये कंप्लीट करके एक बार आपको कंप्लीट हो गया है ये बन के। ये ज़रूरी नहीं है, इसमें थोड़ी सी लेंथ मैंने कम रखी है, इसमें मैंने 15 चेन ली थी और ये किनारे पे हमने 10-10 चेन ली है। और ये जो मैंने बनाया है सिंगल क्रोशिया करके कवर करके, बाकी मैंने आपको सिखा दिया है, लेकिन इसमें हमने यहाँ पे हमने 12 चेन ली है और यहाँ पे हमने 16 चेन ली है। ये सेंटर वाला थोड़ा बड़ा बनाया है और दो जो है ये सेम साइज़ के हैं, इसमें हमने 12-12 चेन लेके ये बनाए हैं और 4-4 बनाए हैं हमने हर एक चेन में, मतलब 4 चेन में हमने जाके 5-5 डबल क्रोशिया किए हैं। तो ये हमारा राउंड से बने हैं। और इसमें हमने 16 लिए थे, 16 लेके हमने ये बीच में जो बनाया है ये 5-5 उसमें बनाया है, 5 चेन में 5 डबल क्रोशिया। तो ये थोड़ा बड़ा साइज़ बना है। तो उम्मीद करती हूँ आपको समझ आया होगा। तो अगर आपको मेरा आज का वीडियो अच्छा लगा है, पसंद आया है आपको ये डिज़ाइन, तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.